इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप photoshop 7.0 में 3D heart shape कैसे बना सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप कंट्रोल एन कर लीजिए, उसके बाद आप कोई सा भी एक पेज ले लीजिए। जैसे कि मैंने ये वाला पेज ले लिया। उसके बाद ये पेज लेने के बाद आप जाएंगे कस्टम शेप टूल के अंदर। उसके बाद यहाँ से हार्ट शेप दिखेगा। अगर यहाँ नहीं दिख रहा है तो इस एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ऑल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ओपन कर देंगे तो ये हार्ट वाला शेप आ जाएगा। तो इसको मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद इस तरह से हम ड्रैग करेंगे, हार्ट शेप बनाएंगे, ये कुछ इस तरह से। ये बनाने के बाद आप कंट्रोल जे करेंगे यानी डुप्लीकेट, कंट्रोल टी करेंगे यानी ट्रांसफॉर्म, और एक बार टॉप एरो की और एक बार लेफ्ट एरो की, उसके बाद इंटर। अब आपको एक शॉर्टकट सुन लीजिए, वो है alt control shift. Alt control shift ये तीन की को आपको दबा के रखना है, अल्ट कंट्रोल शिफ्ट, और टी को दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है। आप जितने भी थ्री डी शेप लेना चाहते हैं उसके अनुसार आप यहाँ से ये कर लीजिए। तो ये हो जाने के बाद हमारे पास बहुत सारे लेयर हैं, तो एक लेयर ऊपर को छोड़ के नीचे वाले पे क्लिक कीजिए और आपस में ये सभी लेयर को लिंक कर लीजिए। ये आप देख सकते हैं, ऐसे सभी लेयर को आप लिंक कर लीजिए। उसके बाद आप कंट्रोल ई कर लीजिए यानी मर्ज कर लीजिए। उसके बाद ऊपर वाले शेप को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आप जिस भी पिक्चर को इस शेप में ऐड करना चाहते हैं उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप कंट्रोल ए करेंगे यानी सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल सी करेंगे यानी कॉपी, और कंट्रोल डब्लू करेंगे क्लोज। उसके बाद इस पेज में आना है और कंट्रोल भी कर लेना है यानी पेस्ट। उसके बाद कंट्रोल टी करना है यानी ट्रांसफॉर्म। उसके बाद यहाँ से ये पे ये फ़ोटो आ जाने के बाद आप अल्ट कंट्रोल जी करेंगे यानी शेप के अंदर आपको पिक्चर को सेट करना है। उसके बाद कंट्रोल टी करना है और अपने शेप के अनुसार इस पिक्चर को ऐसे रोटेट करना है जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, कुछ इस तरह से। और भी थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं, ये आप देख लीजिए। उसके बाद हम अपने शेप में पिक्चर को अच्छे से ऐड करेंगे, ये कुछ ऐसे। फिर कंट्रोल टी करेंगे और ये शेप थोड़ा सा छोटा है तो हम बड़ा कर लेंगे, ये रहा। उसके बाद आप इस वाले शेप को डबल क्लिक करेंगे लेयर पे और उसके बाद यहाँ से स्ट्रोक और यहाँ से हम कोई सा भी स्ट्रोक ले सकते हैं। तो मैंने वाइट कलर लिया, उसके बाद इनसाइड और उसके बाद इनर ग्लो में जाएंगे और यहाँ से देखिए इनर ग्लो और यहाँ से कलर आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप साइज बढ़ाएंगे तो ये देखिए इफेक्ट दिख रहा है। और यहाँ से ब्लेंड मोड स्क्रीन है तो आप नॉर्मल कीजिए और यहाँ से आप चेक कर लीजिए, जो भी अच्छा लगे उसको सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ओके कर लीजिए। और नीचे वाला शेप जो मर्ज किया है आपने उस लेयर पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको ग्रेडियंट लेना है और यहाँ से जो भी ग्रेडियंट सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसमें बना बनाया इतना सारा ग्रेडियंट है, और भी चाहिए तो इस एरो पे क्लिक कीजिए और यहाँ से ये सभी ग्रेडियंट ही है, जो भी ओपन करना है इसको ऐड कर सकते हैं यहाँ स्टाइल में ग्रेडियंट में। उसके बाद ओके कर लीजिए तो ये देख सकते हैं आपका थ्री डी हार्ट बनके रेडी हो गया। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।